देसी चाइनीज़ सबको बहुत पसंद आता है। इनफैक्ट मेरे दिल के काफ़ी करीब है। मुझे अभी भी याद है जब मैं छोटा था, आ, मैं और मेरी बहन हम लोग क्या करते थे, आ, एक घर के ना थोड़ी दूर पे एक चाइनीज़ वैन होती थी, उसका नाम था चाइनीज़ हट। वहाँ पर चाउमीन मिलता था। और जब हमने पहली दफ़ा सुना ना चाउमीन तो समझ नहीं आया, लेकिन जब खाया, और उस वक्त होती थी पाँच रुपये की फुल प्लेट और ढाई रुपये की हाफ प्लेट। तो हमने हाफ प्लेट ली, दोनों ने खाई, बड़ी अच्छी लगी। ढाई रुपये और थे, फिर हमने एक और प्लेट खाई, हमें बहुत ही बढ़िया लगी। उस वक्त ना क्या होता था कि मम्मी और पापा हमें डांटते थे, अरे क्या खा रहे हो, मैदा खा रहे हो, पेट में मरोड़े पड़ जाएंगे, दर्द होगा, ये होगा, ये कोई खाना है, बस डिनर हो गया, तुमने चाउमीन खा ली, नूडल खा ली, क्या चीज़ है। फिर एक दिन उन्होंने खाई, वो तब से लेकर आज तक वो खाते आ रहे हैं कि उनको इतनी पसंद है। तो कुल मिलाकर देसी चाइनीज़ इज़ समथिंग जो मैं बचपन से खाता आ रहा हूँ। और जो वो है ना वो चाइनीज़ हट या वो मैटाडोर वाली पुराने स्टाइल की जो चाउमीन मिलती थी, आज मैं उसी को बनाऊंगा। बहुत ही टेस्टी होगी और बेहद सिंपल है, घर पर आप आसानी से बना सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं veg chowmein. देखिए, veg noodles बनाने के लिए हमें चाहिए noodles. मेरे पास हैं ये एगलेस noodles, और ये जो है ये ड्राइड है। मैंने इसे ड्राई, ये कंप्लीटली ड्राइड नहीं है, इसे हल्का सा पकाकर ड्राई किया हुआ है। फुल पकाने के लिए हमें चाहिए बॉइलिंग वाटर, और बॉइलिंग वाटर में इसे एज इज डालना है। होगा क्या, इसे आप यूं यहां पर खोलने की कोशिश करेंगे वो टूट जाएंगे। पानी में जाते ही ये अपने आप खुल जाएंगे, बिखर जाएंगे और लंबे लंबे noodles जैसे होते हैं, लुक एट दैट, ये बन जाएंगे। इसे करीबन पाँच मिनट के लिए बॉईल करना है। जब ये तैयार हो जाए, मतलब थोड़ा सा इनमें बाइट हो, तैयार हैं वो, उन्हें निकाल लेंगे। तो ये है noodle, let it come to a good boil, फिर इसे हम निकाल लेंगे। एक अच्छा बॉयल आ गया, गैस को करेंगे बंद और noodles को हम निकाल लेंगे। देखिए, जब noodles को हम स्ट्रेन करते हैं ना, उसमें अगर बहुत ज़्यादा पानी रह गया बेस में तो noodles ना चिपचिपे हो जाएंगे, इसलिए हमें इसे निकालना है पानी से। और एक छन्नी में मैं फ़िलहाल रख रहा हूँ ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। आप देखेंगे गौर से तो स्पेगेटी और noodles में कोई फ़र्क नहीं है। फ़र्क सिर्फ इतना है जो सॉस या जो स्पाइसेस जाते हैं उसमें, चाइनीज़ हैं वो अपने चाइनीज़ स्टाइल कॉन्डिमेंट्स और स्पाइसेस डालते हैं, जो इटालियंस हैं वो अपने इटालियन स्टाइल सॉसेस उसके अंदर डालते हैं। That's it. इसे हम यहाँ पे डाल देंगे। अ डैश ऑफ Oil ताकि ये आपस में चिपके ना। फोर्क से या फिर अगर आपके पास चम्मच है, चम्मच की उल्टी तरफ से इसे हमें मिक्स करना है। देखिए, जब चम्मच के उल्टे सिरे से हम इसे मिक्स करेंगे ना तो ये टूटेगा नहीं। That's the trick. Noodles हमारे तैयार हैं, गर्मा गर्म है। चलते हैं सीधा कढ़ाई की तरफ। अब होता क्या है कि कई बार ना आ, हम लोग जब घर पर noodles बनाते हैं वो कढ़ाई में चिपकता है। अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई है तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है उसे नॉन स्टिक कैसे बनाएं, बड़ा आसान सा तरीका है। देखिए जो लोहे की कढ़ाई है मेरे पास, इसे मैं गर्म कर रहा हूँ, इतना गर्म कि इसमें से हल्का हल्का धुआं निकल रहा है। This is important. और जब ये धुआं निकलेगा अच्छे से, मतलब ये अच्छे से गर्म हो जाएगी, इसमें मैं डालूंगा थोड़ा सा Oil. उसके बाद पेपर से या कपड़े से उसे अच्छे से रब कर लूँगा। मेरी कढ़ाई एक सेशन, यानी कि एक बार अगर आपको noodles बनाने उसके लिए नॉन स्टिक हो जाएगी। जैसे आपने नोटिस करा होगा जब डोसा बनाते हैं, बड़ा जो तवा होता है उस पर बहुत ज़्यादा आँच होती है, उस पर पानी भी फेंकते हैं, फिर Oil भी फेंकते हैं, फिर उसे रब करते हैं। या फिर ठीक उसी तरीके से जब Chinese खाना बनता है वॉक के अंदर, आप देख रहे होंगे तेल डालने के बाद वो अच्छा सा धुआं निकलता है, इतनी पतली वॉक होती है, इसमें noodles कभी नहीं चिपकते, चावल नहीं चिपकते, सेम रीजन से। ये गर्म हो गई है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा Oil और इस Oil को हम चारों तरफ रब कर देंगे अच्छे से। गैस को करेंगे बंद, एक मिनट का वेट देंगे, उसके बाद कुकिंग शुरू। ऑलराइट, ये तैयार है। गैस करेंगे ऑन, इसमें जाएगा Oil. Oil में हम डालेंगे थोड़ा सा चॉप्ड गार्लिक, थोड़ा सा चॉप्ड Ginger और अनियंस। अगर आप अनियन एंड गार्लिक नहीं खाते आप इसे अवॉइड कर सकते हैं, स्ट्रेट अवे आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। प्याज को हम भूनेंगे ज़रा सा, दो मिनट से ऊपर नहीं। इसमें जाएगी कैबेज, कैरेट्स और कैप्सिकम। देखिए जब भी हमें इसे पकाना है तेज आंच पर ही पकाना है। तेज आंच पे जल्दी जल्दी पकाएंगे, ये बढ़िया पकेगी और चिपकेगी नहीं। एक से दो मिनट तक इसे हमें पकाना है। और अब इसमें जाएंगे noodles. Noodles को इस तरीके से थोड़ा खोल कर हम डालेंगे ताकि अटके ना। इसमें अब हम डालेंगे सोया सॉस। ये है लाइट सोया सॉस और ये है dark soya sauce. A touch of vinegar, थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ा सा पेपर पाउडर, और अगर आपके पास हरी वाली चटनी है तो ग्रीन चिली चटनी, उसे जरा सा, अगेन this is optional. और अब इसे हम अच्छे से टॉस करेंगे। वाह, क्या रंग आ रहा है इसका, क्या खुशबू।
देखिए कैसे इसे मैं लिफ्ट करके यूँ साइड पर लेकर जा रहा हूँ ताकि ये चारों तरफ से आसानी से पके। अब चीज़ ये है कि इसे करीबन तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर आपको पकाना है। अगर आप इसे ढंग से नहीं पकाएँगे ना तो noodles के अंदर वो कच्चा फ्लेवर आएगा। ये तैयार है, थोड़ा सा हम चख लेंगे। हम्म, नमक एकदम परफेक्ट है, सब्जियाँ एकदम crunchy. Now towards the end इसमें हम डालेंगे खूब सारा हरा प्याज। हरा प्याज एंड में इसलिए डालते हैं ताकि वो क्रंची रहे और एक अच्छा टेस्ट भी दे। एंड द बेस्ट पार्ट, देखिए ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा। And to just to show to you, look at that. Gas को करेंगे बंद और हमारी veg chowmein तैयार है। चलिए इसे प्लेट करते हैं। बढ़िया, और हमारी vegetable chowmein डन। चलिए अब चलते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स की तरफ, जहां पर हम जानेंगे कि veg chowmein या फिर veg noodles जब आप घर पर बनाते हैं किन बातों का ध्यान रखना है। देखिए, noodles बनाते वक्त सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसे सही ढंग से हमें उबालना है। उबालते वक्त ध्यान देना है कि वो टोटली ना पक जाए, ज़रा सी उसके अंदर गुंजाइश रह जाए ताकि जब वो पैन में या फिर कढ़ाई में जाए बिल्कुल परफेक्टली पके। सब्जियां जो जाती हैं veg chowmein में वो आपकी मर्जी की हैं, आप चाहें तो सीजनल वेजिटेबल्स डाल सकते हैं। जैसे ही आप noodles को स्ट्रेन करते हैं उसके अंदर थोड़ा सा Oil डालें, इससे वो क्लम्पी नहीं बनेंगे, आपस में चिपकेंगे नहीं। जब भी आप veg chowmein बनाते हैं या फ्राइड राइस बनाते हैं वो कढ़ाई पे चिपक सकता है, इसलिए तेज़ आंच पर कढ़ाई गर्म करें, उसमें तेल डालें, उसे अच्छे से रब करें, उसका टेम्परेचर उसके बाद हल्का करके फिर उसमें कुकिंग स्टार्ट करें। noodles हो या राइस बिल्कुल नहीं चिपकेंगे। जो सोया सॉस है वो दो तरीके की आती है, एक लाइट सोया सॉस और एक dark soya sauce. Light soya sauce के अंदर फ्लेवर होता है लेकिन उसका रंग थोड़ा सा कम होता है। वहीं पर डार्क सोया सॉस के अंदर एक इंटेंस फ्लेवर होता है और बहुत ही गाढ़ा रंग भी होता है। आपको लाइट और डार्क सोया सॉस को आपस में बैलेंस करके इस्तेमाल करना है, लेकिन अगर आपके पास दोनों में से कोई एक सोया सॉस है वो भी चल जाएगी, it's not that bad. Noodles को जब भी हम मिक्स करते हैं तो उसे जेंटली आपको टॉस करना होता है। अगर आप प्रो नहीं है, कढ़ाई को टॉस नहीं कर सकते, इट्स परफेक्टली फाइन. आप कोई भी बड़े मुंह वाली करछी या स्पैचुला से उसे उठाकर लिफ्ट करके ड्रॉप करने का एक्शन बार-बार कर सकते हैं, जिससे वो अच्छे से मिक्स होगा या टॉस होगा।
देखिए, noodles की काफ़ी लंबी चौड़ी हिस्ट्री है। China में इसका आ, पहली दफ़ा इन्वेंशन हुआ, China से ये पूरे वर्ल्ड में फैली। और ऐसा कहा जाता है कि जो इटालियन पास्ता है वो नूडल से ही इंस्पायर हुआ है। हालांकि इटालियन जो है मुझे इस वक्त सुन रहे होंगे, अगर उनको हिंदी समझ आती होगी बड़े गुस्से में होंगे, क्योंकि वो कहते हैं नहीं नहीं हम इटालियंस ने पास्ता खुद बनाया, China से हम लोग इंस्पायर नहीं हुए थे। लेकिन अगर हिस्ट्री के माने कई ऐसे इटालियन ट्रैवलर्स थे जो China गए और वहाँ से ये पास्ता बनाने की या नूडल बनाने की टेक्निक लाए। आप ध्यान देंगे नूडल और पास्ता बनाने की रेसिपी ऑलमोस्ट सेम है, बिल्कुल शेप का फर्क है लिटरली।